हेलो फ्रेंड्स, मैं आशीष आपका स्वागत करता हूं Paisa Funda चैनल पर। तो दोस्तों, Diwali आने वाली है और अगर आप भी शेयर trading करते हैं या करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। इसमें हम लोग समझेंगे कि muhurat trading kya hai और muhurat trading करते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। Muhurt trading की परंपरा चौंसठ सालों से चली आ रही है। Diwali के दिन BSC और NSC पर muhurat trading की जाएगी। भारतीय शेयर बाजारों में muhurat trading की परंपरा चौंसठ साल पुरानी है, लेकिन पिछले साल से इस साल बाजार में उतरे डेढ़ करोड़ से अधिक निवेशकों के लिए muhurat trading का यह पहला मौका होगा। एक घंटे की यह trading सामान्य कारोबारी घंटे से अलग शाम को होती है। ट्रेडर Lakshmi Puja के बाद trading करते हैं। muhurat trading असल में पूरे साल के लिए शुभ शुरुआत का एक सांस्कृतिक कार्यक्रम है। दरअसल कारोबारियों के लिए नए वित्त वर्ष की शुरुआत Diwali से होती है। मुहूर्त कारोबार के दिन Sensex अमूमन बहुत प्रबंध होता है। कमोडिटी एक्सचेंज भी muhurat trading की पेशकश करते हैं। तो दोस्तों, muhurat trading में हमें टोकन खरीद के साथ शुरुआत करनी चाहिए और अफवाहों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। क्या करें? नंबर एक, टोकन खरीद कर करें शुरुआत। इक्विटी बाजार में प्रवेश करने के सिंबल के रूप में आप एक टोकन खरीद सकते हैं। यह विशेष मुहूर्त पर की गई शानदार शुरुआत साबित हो सकती है। यदि सही रणनीति अपनाई और लालच से बचे रहे तो समृद्ध की राह निकल सकती है। नंबर दो, ब्लू चिप शेयरों में रिस्क कम। muhurt trading के दौरान अच्छे शेयर खरीदने चाहिए। अधिकांश ब्लू चिप आमतौर पर हाई वैल्यू सेट करते हैं। जैसा कि अभी इस कैटेगरी के शेयर काफी महंगे हैं, लेकिन लंबी अवधि में शेयर जोरदार रिटर्न देते हैं और इनमें बड़ी गिरावट कम होता है। नंबर तीन, पोर्टफोलियो की रिस्ट्रक्चरिंग करें। Diwali का शुरुआत करने के लिए आदर्श माना जाता है। निवेशक इस खास मौके का इस्तेमाल अपने पोर्टफोलियो का प्रदर्शन आंकने में कर सकते हैं। नए लक्ष्य सेट करें और पोर्टफोलियो में फेरबदल के लिए भी अच्छा मौका है। अब बात कर लेते हैं कि muhurat trading करते समय क्या ना करें। नंबर एक, बड़े आर्डर प्लेस न करें। muhurat trading की विंडो छोटी होती है, इसलिए बड़ा ऑर्डर देने से बचना चाहिए। घाटे से घबराना नहीं चाहिए, लेकिन यदि इससे बचना संभव हो तो तरीके अपनाने से पीछे भी नहीं हटना चाहिए। नंबर दो, अपना फोकस लगाएं। आप उत्साह में भटक सकते हैं।
यही कारण है कि मुहूर्त की trading में बुनियादी सिद्धांतों पर कायम रहने की सलाह दी जाती है। निवेश की अवधि ध्यान में रखते हुए पहले दी गई क्या करें सूची का पालन करें और टोकन खरीद पर टिके रहें। नंबर तीन, अफवाहों की अनदेखी करें। हर फैसला पूरी सावधानी और रिसर्च से करना चाहिए। किसी भी एसेट क्लास में पैसा लगाते समय कभी भी अफवाहों और अटकलों पर ध्यान ना दें। इसके अलावा ज्यादा रिटर्न के लालच में गलत फिक्स अपनाने से भी बचने की जरूरत होती है। तो दोस्तों, आप अभी से muhurat trading की तैयारी शुरू कर दीजिए और सभी कैलकुलेशन अच्छे से करिए। मां लक्ष्मी जरूर आप पर कृपा करेंगी। और आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब करके मुझ पर भी कृपा करें और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दे ताकि वीडियो नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। और अगर इस वीडियो से आपको कुछ जानकारी मिली हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.